नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश चंद्र और आपका स्वागत है travel and Food World में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कश्मीर की खूबसूरत जगहों के बारे में, जो कि हैं श्रीनगर, सोनमर्ग, गुलमर्ग और पहलगाम। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप यहाँ तक कैसे पहुँच सकते हैं, आप होटल कहाँ पर लें, यहाँ पर घूमने की कौन कौन सी जगह हैं और लोकल साइट सीन कैसे करें। और वीडियो के आखिर में बताऊंगा कि कम बजट में आप कश्मीर का टूर कैसे कर सकते हैं। यदि आप भी कश्मीर घूमने का प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलो स्टार्ट करता हूँ वीडियो। यदि आप कश्मीर घूमने के लिए आते हैं तो आपको पहले श्रीनगर आना होगा। यदि आप बाई रोड आते हैं तो आपको दिल्ली से श्रीनगर के लिए डायरेक्ट बस मिल जाएगी। दिल्ली से श्रीनगर की दूरी लगभग 800 किलोमीटर है और बस से श्रीनगर तक पहुंचने में कम से कम 20 घंटे का समय लग जाएगा। और यदि आप जम्मू से श्रीनगर तक बाय रोड आते हैं तो आपको यहाँ से बस, टैक्सी और शेयरिंग कार मिल जाएगी। जम्मू से श्रीनगर की दूरी लगभग 250 किलोमीटर है और आपको ये सफ़र पूरा करने में लगभग आठ घंटे लग जाएंगे। यदि आप श्रीनगर तक ट्रेन से जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको उधमपुर तक ट्रेन से आना होगा और इसके बाद आपको उधमपुर से बनिहाल तक बाय रोड जाना होगा। इसके लिए आप बस, टैक्सी और लोकल ट्रांसपोर्ट का यूज कर सकते हैं, जो कि आसानी से मिल जाता है। और इसके बाद आप बनिहाल से श्रीनगर तक ट्रेन से जा सकते हैं। और यदि आप श्रीनगर तक फ़्लाइट से आना चाहते हैं तो श्रीनगर में इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और कई शहरों से यहाँ के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट चलती है। जब आप श्रीनगर पहुँच जाते हैं तो उसके बाद बात आती है रुकने की, तो आप कोशिश करें कि अपना होटल एडवांस में बुक करके ही यहाँ पर आएँ। श्रीनगर में बहुत सारे होटल हैं। यदि आप डल गेट के आसपास में अपने लिए होटल लेते हैं तो यह लोकेशन काफ़ी अच्छी है और आपको यहाँ पर हर समय टूरिस्ट मिलेंगे। और डल गेट पर ही Houseboate भी हैं, आप चाहें तो एक रात यहाँ भी रुक सकते हैं। यदि आप Houseboate में रुकते हैं तो आप इस बात का ध्यान रखना कि आपको कम से कम Houseboate से बाहर आना पड़े। चेक इन और चेकआउट करते समय Houseboate वाले शिकारा देते हैं। उसके बाद आप जितनी बार आना जाना करेंगे उसके लिए आपको अलग से पैसे देने होंगे। अब बात करता हूँ कि श्रीनगर में घूमने की कौन कौन सी जगह हैं। सबसे पहले आप शालीमार बाग देखने के लिए चले जाएं। डल गेट के स्टार्टिंग पॉइंट से शालीमार बाग की दूरी 10 से 12 किलोमीटर है। यहाँ पर चौबीस रुपये की टिकट लगती है और बच्चों के लिए यह टिकट बारह रुपये की है। यह काफ़ी बड़ा गार्डन है और इसके अंदर बहुत सारे फाउंटेन बना रखे हैं। इसके बाद आप Nishad Garden देखने के लिए चले जाएं, जो कि थोड़ी दूरी पर है। Nishad Garden में भी एंट्री टिकट सेम है, बड़ों के लिए चौबीस रुपये की और बच्चों के लिए बारह रुपये की। निषाद बाग भी बहुत बड़ा गार्डन है, इसमें अलग अलग प्रकार के फूल और वृक्ष लगाए गए हैं। यहाँ से डल लेक का दृश्य बहुत सुंदर दिखाई देता है। Nishad Garden घूमने के बाद यदि आपके पास टाइम है तो आप तुलिप गार्डन, चश्मे शाही और परी महल देखने के लिए जा सकते हैं, जो कि एक ही साइड में है और इन सभी गार्डनों की बनावट एक जैसी है। इसके बाद आप Shankaracharya Temple देखने के लिए चले जाएं। यहाँ तक आप कार और पैदल दोनों तरीके से जा सकते हैं। मंदिर में दर्शन करने के बाद आप लाल चौक पर घूमने के लिए आ जाएं, जिसे घंटाघर भी कहते हैं। और ये बाज़ार काफ़ी फेमस और बहुत बड़ा है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ रहती है।
लाल चौक घूमने के बाद आप डल गेट पर आ जाएं। यहाँ पर आप बोटिंग कर सकते हैं, जो कि एक घंटे और दो घंटे की होती है। एक बोट में चार लोग बैठते हैं। यदि आप दो घंटे वाली शिकारा राइड करते हैं तो ये आपको बहुत ज़्यादा पैसे बताएंगे। यदि आप बार्गेनिंग करते हैं तो आपको 800 तक में यहाँ पर शिकारा मिल जाएगी और ये रेट सीज़न पर भी निर्भर करते हैं। इसके बाद आप अपने होटल में आ जाएं और रात्रि विश्राम करें। अब बात करता हूँ दूसरे दिन की। दूसरे दिन मॉर्निंग में आप श्रीनगर से सोनमर्ग के लिए चले जाएं। श्रीनगर से सोनमर्ग के लिए आप बस, टैक्सी और शेयरिंग कार से जा सकते हैं। श्रीनगर से सोनमर्ग की दूरी लगभग 90 किलोमीटर है और यहाँ पहुँचने में आपको तीन घंटे का समय लग जाएगा। सोनमर्ग पहुँचने के बाद आप थाजीवास ग्लेशियर घूमने के लिए चले जाएं। सोनमर्ग में सबसे ज़्यादा लोग इसी जगह पर घूमने के लिए आते हैं। सर्दियों में यहाँ पर स्नो एक्टिविटी होती है। आप यहाँ तक पैदल या फिर घोड़े से आ सकते हैं। सोनमर्ग घूमने के बाद शाम को आप वापस श्रीनगर आ जाएं और श्रीनगर में अपना नाइट स्टे करें। अब बात करता हूँ तीसरे दिन की। तीसरे दिन आप गुलमर्ग घूमने के लिए चले जाएं। श्रीनगर से गुलमर्ग के लिए बस, टैक्सी और शेयरिंग कार मिल जाती है। श्रीनगर से गुलमर्ग की दूरी 50 किलोमीटर है और यहाँ पहुँचने में करीब डेढ़ घंटे का समय लग जाता है। गुलमर्ग से 13 किलोमीटर पहले तनमर्ग नाम की जगह है। यदि आप बस या शेयरिंग कार से आते हैं तो ये आपको तनमर्ग पर ड्रॉप कर देते हैं और फिर यहाँ से गुलमर्ग तक आपको यहाँ की लोकल गाड़ियों से जाना होगा। इसलिए जब आप श्रीनगर से निकलें तो उससे पहले अपने ड्राइवर से कंफर्म कर लें कि वो कहाँ तक जाएगा। जब आप गुलमर्ग पहुँच जाते हैं तो आप यहाँ पर गंडोला राइड कर सकते हैं। सर्दियों में यहाँ पर स्नो एक्टिविटी होती है और आप यहाँ के शिव मंदिर में दर्शन कर सकते हैं और इसके बाद आप शाम को वापस श्रीनगर आ जाएं और आज रात का विश्राम श्रीनगर में करें। अब बात करता हूँ चौथे दिन की। चौथे दिन आप श्रीनगर से पहलगाम के लिए चले जाएं। श्रीनगर से पहलगाम के लिए आपको शेयरिंग कार और प्राइवेट टैक्सी मिल जाएगी। श्रीनगर से पहलगाम की दूरी 90 किलोमीटर है और यहाँ पहुँचने में आपको दो से तीन घंटे का समय लग जाएगा। जिस कार से आप श्रीनगर से आए हैं वह कार वाला आपको पहलगाम की मार्केट में ड्रॉप कर देगा। पहलगाम में लोकल साइट सीइंग करने के लिए आपको यहाँ की लोकल गाड़ी हायर करनी होगी। आप चाहें तो शेयरिंग कार में भी यहाँ पर घूम सकते हैं। पहलगाम में आप Aru valley, Betaab valley, Chandanwari और लीडर रिवर घूम सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ की लोकल मार्केट विजिट कर सकते हैं और इसके बाद आप वापस श्रीनगर आ जाएं और अपना रात्रि विश्राम करें। पाँचवें दिन आप श्रीनगर से अपने घर के लिए प्रस्थान करें। अब बात करता हूँ कि आप कम बजट में यहाँ पर कैसे घूम सकते हैं। यदि आप बजट होटल में रहते हैं तो आपको यहाँ पर हज़ार रुपये में रूम मिल जाएगा। यदि एक रूम में आप दो लोग रहेंगे तो एक आदमी पर पाँच सौ रुपये का खर्चा आएगा। चार नाइट का स्टे करने पर दो हज़ार रुपये का खर्चा आएगा। खाने का खर्चा आप पाँच सौ रुपया रोज़ का मान के चलो तो पाँच दिन में ढाई हज़ार रुपये आपके खाने पर खर्च होंगे।
और यदि आप अपना टूर शेयरिंग कार से करते हैं तो आपका खर्चा पंद्रह सौ रुपये आएगा। इसमें सोनमर्ग, गुलमर्ग और पहलगाम पहुंचने के बाद आप जो लोकल साइट सीन करेंगे उसका खर्चा इंक्लूड नहीं है। यहाँ का लोकल साइट सीन आप पैदल, घोड़ा या फिर कार से कर सकते हैं। घर से श्रीनगर और श्रीनगर से घर तक जो आने जाने का खर्चा होगा उसे भी आप अलग से लेकर के चलें। यदि इस तरह से आप अपना टूर प्लान करते हैं तो छः हज़ार में आप कश्मीर घूम सकते हैं। यदि आप होटल, गाड़ी या कश्मीर का टूर पैकेज बुक कराना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। फिर मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।